नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का गौरव ITI classes में। आज आप लोग का टॉपिक है विमांकन अभ्यास, जिसे इंग्लिश में कहते हैं डायमेंशनिंग प्रैक्टिस। तो आज विमांकन अभ्यास से कुछ क्वेश्चन करने वाले हैं। उससे पहले आप लोग को बता दें, अगर आप लोग PDF चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा, आप लोग टेलीग्राम ज्वाइन कीजिए और PDF प्राप्त कीजिए। और अगर चाहते हैं कि डायरेक्ट टेलीग्राम से लेने के लिए तो गौरव ITI classes नाम से टेलीग्राम बना हुआ है, वहां से आप लोग PDF download कर सकते हैं। तो PDF वहां से आप लोग ले सकते हैं। हर एक वीडियो का PDF आपको टेलीग्राम में मिल जाएगा। भले ही हम किसी वीडियो में टेलीग्राम लिंक बताने के लिए नहीं बता पाते हैं, भूल जाते हैं, लेकिन हर वीडियो का जो डिस्क्रिप्शन में होगा इसका PDF का लिंक, तो आप लोग वहां से ज़रूर डाउनलोड करें। और आप लोग को बता दें, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप लोग को वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए ताकि वो भी इस तरह का वीडियो का लाभ उठा सके। और जितना हो सके अपने परिवार को बड़ा कीजिए, क्योंकि उतना ही मेहनत लगता है 500 स्टूडेंट को पढ़ाने में और उतना ही मेहनत लगेगा 1000 स्टूडेंट को पढ़ाने में। तो क्यों ना अपना परिवार को थोड़ा बड़ा किया जाए। और अगर आप लोग ITI का तैयारी कर रहे हैं या फिर भविष्य में ITI की तैयारी करने के लिए उत्सुक हैं तो आप लोग गौरव ITI classes का जो क्लास है उसे रेगुलर देखिए और साथ ही साथ सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को, ठीक है। तो मापन यानी विमांकन अभ्यास यानी डायमेंशनिंग प्रैक्टिस, तो उसका कुछ क्वेश्चन है जो हम करना शुरू करते हैं। तो पहला हमारा क्वेश्चन है, इंजीनियरिंग आरेख में मापन दर्शाने की कितनी विधियां हैं। यानी कि हम जो Engineering drawing बनाते हैं तो वहाँ पे जो माप दर्शाते हैं तो वो कितनी विधि से हम माप दर्शा सकते हैं। तो ऑप्शन क में है अलाइंड विधि द्वारा, ऑप्शन ख में है यूनिडायरेक्शनल विधि द्वारा, ऑप्शन ग में है उपरोक्त दोनों और ऑप्शन घ में है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो माप जो दर्शाने की विधि यानी कि यहाँ पे यूनिडायरेक्शनल और अलाइंड सिस्टम, ये दोनों सिस्टम माप लिखने की विधि है। यूनिडायरेक्शनल जिसमें हम जो हमारा विमांकन जो हम करते हैं तो डायमेंशन लाइन को बीच में तोड़ करके यूनिडायरेक्शनल में उसके बीच में माप लिखते हैं, लेकिन अलाइंड में हम डायमेंशन लाइन के ऊपर माप लिखते हैं। ओके, तो ये दोनों सिस्टम हमारा माप दर्शाने के लिए होता है, इसलिए इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो होगा ऑप्शन नंबर ग, उपरोक्त दोनों, यानी कि अलाइंड भी और यूनिडायरेक्शनल भी। अगला क्वेश्चन है, चित्र में किस प्रकार की विमांकन प्रणाली को दर्शाया गया है। यहाँ पे देख लीजिए आप लोग चित्र में ये एक विमांकन दर्शाया गया है, ये किस प्रकार का विमांकन दर्शा रहा है।
देख लिए। तो इसमें है एक दिशा वाली प्रणाली। तो देखिए एक दिशा वाली प्रणाली तो है नहीं, क्योंकि यहाँ आप नीचे से देख सकते हैं तो इसको पढ़ सकते हैं 25 को और 100 को 25 को, लेकिन यहाँ अगर देखेंगे तो इसको एक दिशा में तो नहीं है, ये झुका हुआ है, यानी कि इसको हम जो है सो राइट साइड से पढ़ सकते हैं। ये एक दिशा वाली पद्धति तो नहीं होगी। दूसरी है कोणीय संरेखीय पद्धति, तो इस पद्धति से हम माप नहीं लिखते हैं। संरेखीय प्रणाली, यही इसका राइट आंसर हो जाएगा, संरेखीय प्रणाली। ओके, इसका राइट आंसर हो जाएगा संरेखीय प्रणाली, जो कि ऑप्शन नंबर ग में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मूल्यों को दर्शाने के लिए प्रयोग किए जाने वाले दो प्रणाली हैं, यानी कि एक यूनिडायरेक्शनल और दूसरा अलाइंड। तो इसमें कह रहा है केवल एक ही तरीका किसी भी ड्राइंग पर इस्तेमाल किया जाना चाहिए, यानी कि एक ड्राइंग का माप दर्शाने के लिए एक ही जो हमारा सिस्टम है उसका इस्तेमाल कर सकते हैं, या तो यूनिडायरेक्शनल का यूज करेंगे या फिर अलाइंड का यूज करेंगे, दोनों का यूज एक ही ड्राइंग में हम नहीं करते हैं। ओके, तो अब क्वेश्चन कर रहा है इस डायमेंशनिंग के सिस्टम का नाम बताइए। तो ये जो डायमेंशनिंग का सिस्टम, यानी कि यहाँ पर जो डायमेंशनिंग किया गया है ये किस सिस्टम में है? तो इसका ऑप्शन क में है एक दिशा प्रणाली। ये तो एक दिशा प्रणाली में है ही, आप लोग देख सकते हैं कि हम नीचे से पढ़ सकते हैं, 25 को भी पढ़ेंगे, फिर 13 को भी, इसको 10.5 को भी, लेकिन इसको हमें राइट साइड से नहीं पढ़ना पड़ेगा, हम नीचे से ही पढ़ लेंगे, यानी एक दिशा में तो है ही। दूसरा है संरेखीय प्रणाली। संरेखीय प्रणाली होता है जिसके नीचे में डायमेंशन के, यानी कि डायमेंशन खींचा हुआ रहता है, उसके ऊपर में माप लिखा जाता है। जहाँ पे 25 जो लिखा हुआ है डायमेंशन के ऊपर, फिर ऊपर 46 लिखा गया है जो कि डायमेंशन लाइन के ऊपर है। तो ये संरेखीय प्रणाली भी है। और ऑप्शन जो ग में है क और ख दोनों, तो यहाँ पे देख सकते हैं कि एक दिशा वाली प्रणाली भी है और संरेखीय प्रणाली भी है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ग, क और ख दोनों इसका सही आंसर है। जबकि आपको बुक में मिलेगा ऑप्शन नंबर क, यानी एक दिशा वाली प्रणाली। ये सही है एक दिशा वाली प्रणाली, लेकिन एक दिशा वाली प्रणाली में हम बीच में डायमेंशन लाइन को तोड़ करके वहाँ पे लिखते हैं, लेकिन यहाँ पे जो 25 को लिखा गया है वो बीच में तोड़ के नहीं लिखा गया है, ऊपर जो 46 लिखा गया है उसको बीच में तोड़ के नहीं लिखा गया है। अगर इन दोनों को बीच में तोड़ के हम लिख लेंगे डायमेंशन लाइन के बीच में, तो फिर हमारा आंसर हो जाएगा एक दिशा वाली प्रणाली, जिसे यूनिडायरेक्शनल पद्धति भी कहते हैं। तो इसलिए यहाँ पे कुछ गलती किया गया है किताब में, यानी कि मिस्टेक छपा हुआ है, तो इसी कारण से इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर ग हो जाएगा, यानी कि क और ख दोनों, क्योंकि संरेखीय पद्धति हो जाता है जब डायमेंशन लाइन के ऊपर लिखते हैं तो।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, विमा मान लिखने का सिस्टम और मध्य विमा रेखा के समीप रोकना कहलाता है। यानी कि ये कह रहा है कि अगर हम विमा मान लिखेंगे यानी विमांकन करेंगे तो यहाँ पे एक लाइन लिखे, फिर बीच में छोड़ के फिर आगे करके यहाँ पे एरो हेड बनाते हैं इस तरह से, यहाँ बीच में रोक देना कौन सा सिस्टम में आता है? तो अभी बताए यूनिडायरेक्शनल सिस्टम में हम बीच में तोड़ करके लिखते हैं, तो इसलिए इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ग, यूनिडायरेक्शनल सिस्टम। इसमें हम बीच में तोड़ करके माप को लिख सकते हैं, इसलिए इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ग, यूनिडायरेक्शनल सिस्टम। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, 5 नंबर में है, चित्र में दर्शाई गई विमांकन प्रणाली को पहचानिए। यहाँ पे विमांकन प्रणाली दिया गया है, इसमें से पहचानना है कि यहाँ कौन सा पद्धति में माप दर्शाया गया है। ठीक है, तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि ये बिल्कुल चेन के तरह माप लिखा गया है। यहाँ पे एक चेन के तरह यहाँ भी और चेन के तरह यहाँ भी। चेन सिस्टम ये होता, यानी कि सिस्टम जो है वो कुल 5 प्रकार का होता है। यानी माप लिखने की पद्धति 2 प्रकार का, एक यूनिडायरेक्शनल और एक अलाइंड, यानी कि माप लिखने का हम तोड़ के लिखेंगे या फिर ऊपर में लिखेंगे। लेकिन डायमेंशन दर्शाने का जो हम रेखा खींचते हैं वो 5 प्रकार का होता है। पहला होता है चेन विमांकन, जो कि इस तरह से जो हमारा माप दिया गया यहाँ पे वो चेन सिस्टम में है। उसके बाद है समांतर विमांकन। समांतर विमांकन में जो है सो इस तरह से एक रेखा खींचे और यहाँ तक का माप दर्शाए, फिर आगे एक लकीर खींचते हैं और इसको माप और आगे वाला माप यानी कि 16 और 9 को जोड़ करके फिर यहाँ माप दर्शाते हैं, फिर 18 के बाद एक लकीर खींचते हैं और उसके बाद फिर टोटल का मान लिखते हैं जोड़ करके। इस तरह से हम समांतर विमांकन का यूज करते हैं। उसके बाद आता है संयुक्त विमांकन। संयुक्त विमांकन वही होता है जो हम Engineering drawing में प्रयोग करते हैं, यानी कि कहीं चेन विमांकन कहीं समांतर विमांकन, तो वही होता है संयुक्त विमांकन, यानी दोनों को मिला करके। उसके बाद आता है प्रगतिशील विमांकन। तो प्रगतिशील विमांकन में एरो हेड एक ही साइड होता है। यहाँ पे जिस तरह से एरो हेड दोनों साइड दिया गया है इस सब में, लेकिन प्रगतिशील विमांकन में एरो हेड एक ही साइड होता है, वो पहचानने का एक नियम है। उसके बाद आता है निर्देशांक विमांकन। तो निर्देशांक विमांकन का प्रयोग हम ग्राफ में करते हैं, लेकिन सबसे अधिक अपना लोग यूज करते हैं संयुक्त विमांकन का। ठीक है, अब इसको थोड़ा सा साफ कर लेते हैं। तो अब इस क्वेश्चन का <clears throat> आंसर बताइए क्या होगा, यानी चेन विमांकन होगा या फिर समांतर विमांकन होगा या संयुक्त या फिर प्रगतिशील विमांकन। आप लोग भी कमेंट में आंसर दीजिए। तो इसका राइट आंसर चेन विमांकन हो जाएगा, जो कि हम इससे पहले अभी जो प्रणाली बता रहे थे उसमें बता ही दिए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा चेन विमांकन। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन है चित्र में किस प्रकार की बीमा दी गई है। यहाँ पे चित्र है उसमें विमांकन दिया गया है, तो उसको देखिए।
तो इसका ऑप्शन है चेन विमांकन, समांतर विमांकन, प्रोग्रेसिव विमांकन और कोऑर्डिनेट विमांकन। तो ये चेन विमांकन ही है, क्योंकि आप लोग देख सकते हैं कि एक चेन में इसको भी लिखा गया है एक सीध में और इसको भी एक सीध में लिखा गया है, तो ये चेन विमांकन ही है। लेकिन आप लोग कहिएगा कि यहाँ पे एक ही एरोहेड लगाया गया है यहाँ पे, तो इसलिए क्योंकि आगे इसका कोई माप नहीं है इसलिए यहाँ पे एक ही ओर से एरोहेड लगा हुआ है, ये यानी कि प्रोग्रेसिव विमांकन नहीं है, यहाँ पे चेन विमांकन ही होगा। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर क, चेन विमांकन। ठीक बा। आगे देखिए 7 नंबर क्या कहता है, चित्र में बी किस रेखा को प्रदर्शित करती है। यहाँ पे चित्र में किस रेखा को प्रदर्शित करती है बी। तो देखिए ऑप्शन क में है विमांकन रेखा, ऑप्शन ख विस्तार रेखा, ऑप्शन ग लीडर रेखा और ऑप्शन ग एरोहेड। तो एरोहेड तो आप लोग सब जान गए, इतना कुछ जो क्लास की उसे तो पता चल गया कि एरोहेड क्या होता है। यहाँ पे देखिए एरोहेड ये होता है, यहाँ पे जो एरोहेड बनाया गया है इसमें बनाया गया ये एरोहेड। उसके बाद विस्तार रेखा, जिसे हम एक्सटेंशन लाइन कहते हैं, ये हमारा विस्तार रेखा है, ये दोनों छोटा छोटा। उसके बाद है लीडर रेखा, तो लीडर रेखा जो है सो 45 डिग्री के कोण पे मुड़ा हुआ रहता है, तो ये हमारा लीडर रेखा है। उसके बाद है एरोहेड, एरोहेड तो आप लोग देख ही लिए। तो बचा क्या, विमांकन रेखा। तो विमांकन रेखा को ही डायमेंशन लाइन कहते हैं इंग्लिश में। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर क, विमांकन रेखा। यह बी जो है विमांकन रेखा को दर्शा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शोल्डर स्क्रू के 4 आयामों को ए, बी, सी तथा डी नाम दिया गया है, इनमें से कौन सा सहायक आयाम है? यानी कि आयाम यानी माप दर्शाने वाला। तो आयाम जो होता है वो 3 प्रकार का होता है, एक कार्यात्मक होता है, एक नकारात्मक होता है और एक सहायक होता है। तो कार्यात्मक वो होता है जो मेन पॉइंट को दर्शाता है। जिस तरह से आप लोग देखिए यहाँ पे अगर कोई माप दर्शा दिया जाए तो ये कार्यात्मक होगा। नकारात्मक वो होता है जहाँ पे देख लीजिए यहाँ दोनों ओर से जो एरोहेड लगा के ये बनाया माप दर्शा रहा है, ये नकारात्मक होता है, क्योंकि ये बीच का गैप अगर आप लोग कुल माप निकाल करके उसमें से कार्यात्मक विमांकन को घटा दीजिएगा ये अपने आप निकल जाता है, लेकिन इसको अगर दर्शा दें तो वो नकारात्मक विमांकन हो जाता है। सहायक विमांकन वो होता है जो पूरे के पूरे माप को ही दर्शा दे। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि यही जो डी दर्शा रहा है ये सहायक विमांकन है, इसका कोई ऑप्शन नहीं है। इसका राइट आंसर हो जाएगा option D, sorry option D नहीं, ये डी रेटर जो कि सहायक विमांकन को दर्शाता है। ओके, अब देखते हैं अगला क्वेश्चन।
अगला क्वेश्चन 9 नंबर का है, विमा रेखा पर विमा मान लिखने का सिस्टम कहलाता है। विमा रेखा पर विमा मान लिखने का सिस्टम यानी कि रेखा के ऊपर जो मान लिखा जाता है वो कौन सा सिस्टम में लिखा जाता है? तो इसका राइट आंसर क्या है? इसका राइट आंसर है अलाइंड सिस्टम, अलाइंड विमा सिस्टम, यानी कि ऊपर में लिखते हैं, यूनिडायरेक्शनल बीच में तोड़ के लिखते हैं। तो इसका राइट आंसर अलाइंड विमा सिस्टम। उसके बाद है निम्न ड्राइंग में विमांकन यानी डायमेंशन कौन सी है। यहाँ पे जो चित्र दिया गया है तो इसमें विमांकन दर्शाया गया है, तो कौन सा विमांकन इस चित्र में दर्शाया गया है वो आप लोग से पूछ रहा है। तो विमांकन 3 प्रकार का होता है, कार्यात्मक, नकारात्मक और सहायक। तो यहाँ पे जो मान दर्शाया गया है ये आपका कार्यात्मक विमांकन है यानी फंक्शनल डायमेंशन। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर क, कार्यात्मक विमांकन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, S550 द्वारा इंगित बने चिन्ह का नाम है। यहाँ S550 द्वारा जो चिन्ह बना हुआ है उसका क्या नाम है, वो क्या दर्शा रहा है? गोले का व्यास, गोले की त्रिज्या, गोले का वर्ग और गोले की परिधि। तो गोले की त्रिज्या तो नहीं होगा, वो तो आर से दर्शाया जाता है। पहले ऑप्शन काटते हैं इसको, एक मिनट। हाँ, गोले का त्रिज्या तो नहीं होगा। उसके बाद आता है गोले का व्यास, गोले का वर्ग और गोले की परिधि। यहाँ से एस दिया हुआ है तो कितना आदमी समझेंगे कि ये स्क्वायर कर रहा है यानी कि गोले का वर्ग, ये भी नहीं होगा। इसका होता है गोले का व्यास, यानी कि गोले का व्यास दर्शाया जाता है एस के द्वारा, S550 द्वारा गोले का व्यास दर्शाया जाता है। ओके, गोला कोई वृत्त नहीं, वो मान लीजिए एक गेंद है जो कि गोला का आकार है, लेकिन वृत्त कोई भी गेंद नहीं है। वृत्त मान लीजिए एक चूड़ी है, जो पतली सी पतली चूड़ी वो वृत्त हुआ, लेकिन एक गेंद वो गोला हुआ। तो वृत्त और गोला दोनों में अंतर है, ये समझ लीजिए। तो आपका जो विमांकन अभ्यास डायमेंशनिंग प्रैक्टिस था, इसका क्वेश्चन समाप्त हुआ। अब अगला है ज्यामितीय एवं ठोस आकृति यानी कि geometrical figures and solid figures. तो इसका आगे क्वेश्चन देखते हैं क्या है। तो क्वेश्चन शुरू करने से पहले आप लोग को बता देते हैं कि आप लोग का जो ये ड्राइंग का है सो 4 से 5 क्लास में आप लोग का ड्राइंग का सिलेबस लगभग कंप्लीट हो जाएगा। हमने इससे पहले लगभग 45-46 क्लास अपलोड कर दिया है, आप लोग वहां से जा कर के देखिए, आप लोग को लगभग का सारा टॉपिक कवर हो गया है। 4-5 क्लास और लगेगा, आपका पूरा का पूरा ड्राइंग समाप्त हो जाएगा। उसके बाद आप लोग को हर रविवार आप लोग को हर रविवार आप लोग को मिलेगा क्लास, जो कि हर क्वेश्चन का मिला हुआ एक मिक्सचर रूप होगा। ओके, तो आप लोग ड्राइंग के बाद कौन सा सब्जेक्ट पढ़ना चाहते हैं वो कमेंट करके हमें बताइए। ठीक है, तो शुरू करते हैं आप उसका जो है हमारा ज्यामितीय एवं ठोस फिगर्स, यानी कि ज्योमेट्रिकल एवं सॉलिड फिगर्स। तो पहला क्वेश्चन है, तीन से अधिक तलों या समतल सतहों से घिरी आकृति को क्या कहते हैं? यानी तीन सतह या फिर तीन से अधिक सतह से घिरी हुई आकृति को क्या कहते हैं? तो इसका ऑप्शन क है ठोस परिक्रमा, ऑप्शन ग में है पॉलीहेड्रा, ऑप्शन ग में उपरोक्त दोनों, ऑप्शन ग में है उपरोक्त दोनों और ऑप्शन घ में है उपरोक्त कोई नहीं। तो इसका आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ख पॉलीहेड्रा, यानी कि पॉलीहेड्रा के अंदर प्रिज्म और फिर पिरामिड आता है। इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर ख है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह ठोस आकृति जिसकी आधार व सिरों के अनुसार विभिन्न भुजाएं होती है, यानी कि जिसके आधार और ऊपरी हिस्सा के अनुसार उसकी भुजाएं बदलती रहती है, तो वो कौन सा आकृति होता है? तो ऑप्शन क में प्रिज्म, ऑप्शन ख पिरामिड, ऑप्शन ग शंकु और ऑप्शन घ है फ्रस्टम। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर क प्रिज्म, यानी कि प्रिज्म का नीचे वाला सतह, जिस तरह मान लीजिए कि अगर नीचे वाला सतह वर्गाकार होगा, इस तरह से वर्गाकार होगा, तो ऊपर वाला सतह भी फिर वर्गाकार होगा, और वर्गाकार होगा तो इसमें चार सतह होगा, तो इसलिए इसका जो है चार, यानी कि नीचे चार भुजा ऊपर भी चार भुजा है, तो इसका सतह जो हो जाएगा वो बीच वाला पार्श्व सतह भी चार होगा, जैसे 1 2 3 4, यानी कि पार्श्व सतह चार और एक ऊपर वाला और एक नीचे वाला, कुल मिलाकर के 6 सतह हो जाएगा। तो आधार और सिरा के अनुसार इसके भुजाएं निर्धारित होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अक्ष के आधार या समकोण पर बनी आकृति को क्या कहते हैं? अक्ष के आधार या समकोण पर बनी आकृति को क्या कहते हैं? तो इसका ऑप्शन कम है समकोण ठोस आकृति, यानी समकोण के आधार पर बनी आकृति समकोण ठोस आकृति कहलाती है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर क। अगला क्वेश्चन है, एक वर्गाकार प्रिज्म में कितनी सतह होती है? वर्गाकार प्रिज्म, तो वर्गाकार प्रिज्म में अगर वर्गाकार है तो उसमें चार भुजा होगा, तो इसलिए उसका सतह भी चार होगा, और एक निचला सतह और एक ऊपरा सतह, यानी कि दोनों कुल मिलाकर के 6 सतह हो जाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ग 6। अगला क्वेश्चन है, किसी शंकु या पिरामिड को उसके आधार के समांतर काटकर उसके ऊपरी हिस्से को हटाने पर शेष निचले भाग को क्या कहते हैं? ये कुछ इस प्रकार कह रहा है कि यहाँ एक शंकु है, यह एक शंकु है, और इसके ऊपर से इस तरह से अगर काट के हटा दें तो ये क्या बनेगा? तो इसको अगर काट के हटाने के बाद इस प्रकार से बनेगा।
ये इस प्रकार से बन जाएगा, जो कि एक फ्रस्टम का रूप ले लेता है, जिसे छिन्नक कहते हैं। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर ग है फ्रस्टम, यानी कि एक शंकु के ऊपरले हिस्से को आधार के समांतर अगर काट के हटा दिया जाए तो वो फ्रस्टम बन जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह आकृति जिसके शीर्ष के फेस लंबाई के बराबर हैं वह क्या कहलाती है? वह आकृति जिसके शीर्ष के फेस लंबाई के बराबर है वह क्या कहलाती है? यानी कि ऊपरला हिस्सा जो है फेस, वो लंबाई के अगर बराबर हो तो वह क्या कहलाएगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा समकोण ठोस आकृतियां, जो कि ऊपरला फेस अगर लंबाई के बराबर हो वह समकोण ठोस आकृति होती है। इसी के साथ आज का क्लास समाप्त होता है। वीडियो कैसा लगा आप लोग कमेंट करके बताएं, और अगला वीडियो जल्दी लेकर के आ रहे हैं। तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।